हेलो एवरीवन, आज है 16 जुलाई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Tata Power के बारे में। देखिए, एक सौ चौबीस रुपये का ये शेयर है Tata Power का। आज ना ही कोई बड़ी तेज़ी है और ना ही कोई बड़ी गिरावट हमें यहाँ पर देखने को मिली है। पिछले कुछ दिनों से मानो ये शेयर एक लेवल पर आके रुक सा गया है। वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि Tata Power में खरीदारी का मौका है कि नहीं, कौन से लेवल पर बाइंग करनी चाहिए, कितना टारगेट आप अज्यूम करके चल सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, उन सब के बारे में इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो Tata Power एक सौ चौबीस रुपये का शेयर पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो एक महीने में आप देखेंगे कि डेढ़ परसेंट की गिरावट है। ठीक है, आप देखिए शेयर 125 पे था, टूट गया, 118 पे आया, वापस 125 से पहुंचा, वापस अगर देखें तो भैया लंबे समय से अगर देखा जाए तो कोई उतनी बड़ी मूवमेंट यहाँ पर हमें देखने को नहीं मिल रही है। 125 का एक रेजिस्टेंस यहाँ पर काम कर रहा है, अगर उसको तोड़ेगा तो शेयर और ऊपर की तरफ जाता हुआ नजर आ सकता है। 125, 127 का एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, अगर उसको ब्रीच कर देता है ये शेयर तो आगे 130, 140 तक के भी टारगेट देखने को मिल सकते हैं। लेकिन जब तक उसको तोड़ता नहीं है ये शेयर तब तक ये इसी के आसपास 120 के आसपास ही ये शेयर आपको इसी तरीके से ट्रेड करता हुआ नजर आ सकता है। लेकिन हाँ, एक साल में 165% का ग्रोथ है, 46 रुपीज़ से आप देखिए तेज़ी बनी, फिर लंबे समय तक ये शेयर आप देख सकते हैं कि नीचे की तरफ रहा, डा-, डाउन ट्रेड में रहा, वापस एक झटके में तेज़ी दिखाई, फिर थोड़ा बहुत टूट गया, फिर तेज़ी आई, फिर बहुत बड़ी गिरावट आई, फिर एक उससे बड़ी ज़्यादा तेज़ी यहाँ पर देखने को मिली। अब थोड़ा सा सांस ले रहा है ये शेयर, थक रहा है, रुक रहा है। यहाँ पर देखा जाए तो लार्ज कैप शेयर है ये, चालीस हज़ार करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। एनएसई में देखें तो एक करोड़ चौंतीस से पैंतीस लाख के अराउंड का इसका वॉल्यूम ट्रेड नजर आ रहा है। शेयर होल्डिंग की बात करें तो 46.86% की होल्डिंग प्रमोटर के पास है। प्रमोटर ने अच्छी खासी खरीदारी करी है, 37% की होल्डिंग थी प्रमोटर के पास पिछले साल और आज 47% के करीब पहुंच चुकी है। मतलब एक ही साल में प्रमोटर ने साढ़े नौ से दस परसेंट की खरीदारी करी है। इतना ही नहीं, प्रमोटर की पहले 4% की होल्डिंग गिरवी थी, अब डेढ़ परसेंट से भी कम की होल्डिंग गिरवी है। मतलब प्रमोटर खरीदारी करने के साथ साथ जो गिरवी रखे हुए शेयर्स हैं उसको भी छुड़ा रहे हैं। दूसरी तरफ बड़े फंड हाउसेस का भी बड़ा पैसा यहाँ पे लगा है, चाहे एफ आई हो, म्यूचुअल फंड हो या इंश्योरेंस कंपनी हो। 12.17% की होल्डिंग एफ आई के पास है, 8.83% की होल्डिंग म्यूचुअल फंड के पास है, 10.59% की होल्डिंग इंश्योरेंस कंपनी के पास देखने को मिल रही है। एल आई सी भी यहाँ पर 5.14% की होल्डिंग लेकर बैठी हुई है।
155% का डिविडेंड पे कर रहा है, मतलब पर शेयर आपको एक रुपये पचपन पैसे डिविडेंड के तौर पर यहाँ पर मिल रहे हैं। Tata Power में देखा जाए तो टेक्निकल रेटिंग अभी भी शानदार है, तेजी के संकेत अभी भी बने हुए हैं, यहाँ से और ऊपर तक जाने का दमखम ये कंपनी रखती है। सीएट टायर के साथ इन्होंने भैया काफ़ी बड़ा एक कैसे कि टाई अप किया हुआ है सोलर प्लांट को लेकर, इनकी जो मुंबई में फैसिलिटी है उसको लेकर। टाटा मोटर के साथ भी इनका भैया टाई अप देखने को मिला था, जॉइंट वेंचर देखने को मिला था। इसके अलावा और कई सारे बड़े बड़े प्रोजेक्ट इस कंपनी को मिले हैं, खास करके रिन्यूएबल एनर्जीज में। तो देखिए कंपनी का जो मेन फोकस है अभी के लिए वो रिन्यूएबल एनर्जी है। कंपनी वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा खर्चा भी कर रही है और कई सारे प्रोजेक्ट वो इस क्षेत्र के हैंडल भी कर रही है। फ़ायदा इनका ये है कि भैया सरकार की तरफ से इंसेंटिव तो मिल ही रहा है, लेकिन रिन्यूएबल्स जो है वो फ्यूचर है आज का, कल का भी। तो इस चीज़ को भी हमें यहाँ पर ध्यान रखना चाहिए। According to Money Control user 77% लोग खरीदने की सलाह दे रहे हैं, 13% लोग बेचने की बात करें, 10% लोग यहाँ पर होल्ड करने की नसीहत आपको देते हुए नजर आ रहे हैं। रेवेन्यू की मैं बात करूँ तो रेवेन्यू देखेंगे तो लगातार बढ़ रहे हैं इनके रेवेन्यू। 32,500 करोड़ के आसपास के रेवेन्यू देखने को मिले, जो काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी बेहतर है, काफ़ी शानदार है। हालांकि प्रॉफिट्स में थोड़ी सी गिरावट आई है, थोड़ी नहीं काफ़ी ज़्यादा गिरावट है। 611 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है 2021 में, लेकिन ये एक्सपेक्टेड भी इसीलिए क्योंकि कंपनी ने बहुत ज़्यादा खर्चा किया है रिन्यूएबल्स वाले क्षेत्र में। कंपनी वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा एक्सपांड कर रही है अपने बिजनेस को। इतना ही नहीं, जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए जो इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए उसको भी डेवलप करने में कंपनी एक बड़ा पैसा खर्च कर रही है। 75 से 80 जितने शहरों में इन्होंने 400 से भी ज़्यादा चार्जिंग स्टेशन लगा दिए हैं और इस साल के एंड तक इनका प्लान है 100 से भी ज़्यादा शहरों में 600 से भी ज़्यादा चार्जिंग स्टेशन लगाना। देखिए आज जिस तरीके से आपको हर शहर में, हर गली मोहल्ले में, मतलब गली मोहल्ले तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन हर शहर में आपको कई सारे पेट्रोल पंप्स वगैरह देखने को मिलते हैं, गैस स्टेशन देखने को मिल जाते हैं, वैसे ही आपको आने वाले वक्त में इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन देखने को मिल जाएंगे। तो याद रखिए धीरे धीरे देखिए, लेकिन वक्त लगेगा, ठीक है। अगर आप ये मान के चलो कि अगले साल सब कुछ हो जाएगा, मैं अभी से खरीद के बैठ जाऊँ, जी नहीं। आप सबको भी, भी पता है कि भैया इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को अडॉप्ट करने में इंडिया को अभी बहुत ज़्यादा वक्त लगने वाला है और जितना वक्त लगेगा उतना भैया भी यहाँ पर शेयर में ग्रोथ आने में भी टाइम लगेगा। Tata Power देखिए बेहतरीन शेयर है, इसमें कोई शक नहीं है, ठीक है, बेहतरीन शेयर है ये। लेकिन कुछ चीज़ें हमें यहाँ पर ये भी समझनी है कि Tata Power देखिए इसके चार्ट पैटर्न को अगर आप समझेंगे तो आपको पता चलेगा कि एक बड़ी रफ्तार के बाद लंबे समय तक शेयर थका था, सांस लेने के लिए रुका था, उसके बाद बड़ी तेज़ी दिखाई। अब भी देखिए बहुत बड़ी रैली यहाँ पर बनी हुई है, ठीक है, और लंबे समय से ये एक प्राइस रेंज को होल्ड कर रहा है। एक सौ, एक सौ, एक बड़े, एक बड़ी तेज़ी आने के बाद शेयर 127 के करीब पहुंचा, लेकिन तब से लेकर अब तक ये 127 और 118 के बीच में घूम रहा है, उसके ऊपर नहीं जा पाया है ये। Tata power current value definitely इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू से ज़्यादा है। बैंक एफडी से अच्छा रिटर्न नहीं दिया लॉन्ग टर्म की अगर हम बात करें तो, लेकिन अभी भी अच्छा डिविडेंड पेइंग शेयर है, खरीदने का अभी भी सही मौका है क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, कोई भी रेड फ्लैग्स नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ पी रेशियो इसका बढ़ चुका है, 35 का हो चुका है, जबकि सेक्टर पी 20 का है। ये एक नेगेटिव पॉइंट है इसका। जबकि पॉजिटिव चीज़ ये है कि भैया 75% एनालिस्ट आपको Tata Power में खरीदारी करने की सलाह दे रहे हैं, 75% एनालिस्ट। तो ये बहुत बड़ा नंबर्स है और डेफिनेटली कंपनी मुझे पसंद आती है, लेकिन लॉन्ग टर्म में, शॉर्ट टर्म में नहीं, ठीक है। शॉर्ट टर्म में देखिए क्या होगा, एक आप देखिए एक सौ सत्ताईस तक पहुंचा, अब लंबे समय तक ये रुका है, ठीक है। तो जो, जो लोग शॉर्ट टर्म के निवेशक होते हैं वो कहते हैं कि यार मैं फंस चुका हूँ, एक महीने से दो महीने से ये बढ़ ही नहीं रहा है, मैं क्या करूँ, मैं क्या करूँ। तो उनको मैं अभी से कहूँगा, देखो कुछ शेयर्स होते हैं इन्वेस्टमेंट पर्पस से, कुछ शेयर होते हैं भैया ट्रेडिंग पर्पस से। जो शेयर हाईली वॉलेटाइल होते हैं उसको आप ट्रेडिंग के लिए चूज़ करते हैं, जो शेयर उतने फंडामेंटली स्ट्रांग नहीं भी होते उसको भी आप ट्रेडिंग के लिए चूज़ करते हैं। लेकिन जो फंडामेंटली स्ट्रांग है, आपको पता है कि भैया बिजनेस आगे जाके बढ़ने ही वाला है, अच्छा खासा बोनस दे रहा है, डिविडेंड दे रहा है, लॉन्ग टर्म का बेहतरीन शेयर है, फ्यूचर भैया इन्हीं का है, तो भैया हम उसको इन्वेस्टमेंट के तौर पर खरीदते हैं कि अभी खरीदा है, गिरेगा तो थोड़ी और क्वांटिटी ऐड कर लेंगे, गिरेगा तो थोड़ी और क्वांटिटी ऐड कर लेंगे, और बढ़ गया तो भैया थोड़ी और क्वांटिटी ऊपर के लेवल पर भी धीरे धीरे ऐड करते चलेंगे। तो इस चीज़ को याद रखिए। अब होता क्या है कि एक सौ चौबीस रुपये का शेयर है, ठीक है, अगर लोगों ने यहाँ पे खरीदारी कर ली, थोड़ा सा यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग आ गई, 115 118 पे शेयर चला गया, फिर एक महीने तक उसी के आसपास घूमता रहा, तो लोग कहते हैं कि यार ये बढ़ नहीं रहा है, बढ़ नहीं रहा है, बढ़ नहीं रहा है। लेकिन उसी के एक महीने बाद जब ऐसी तेज़ी दिखाएगा कि वहाँ से 130 135 पे जाएगा, तब लोग कहेंगे यार मेरे इसे हाथ से मौका छोड़ गया यहाँ पर। तो देखिए मैं यही कहूँगा, देखिए कहाँ से उठकर आया है ये, कहाँ से उठकर आया है। होता क्या है कि हम जब 50 का शेयर खरीदते हैं, 75 पे चला जाता है, तो हम सोचते हैं कि यार अब मैं बेच दूँ क्योंकि मुझे अच्छा प्रॉफिट मिल चुका है यहाँ पर, ठीक है। अब ये वापस 60 पे आएगा तब मैं दोबारा एंट्री लूँगा, क्या पता वहाँ तक वो पहुँचा ही नहीं और 75 से ये 90 का हो जाए। तो इसलिए मैं ये चीज़ कहना चाहूँगा कि देखो आपको पता है कि लॉन्ग टर्म के लिए शेयर बेहतर है, ठीक है, आपको पता है कि अच्छा बिजनेस मॉडल है, आपको पता है कि अच्छे ग्रुप से जुड़ा हुआ शेयर है, तो भैया खरीदारी करो, और अगर टूटता भी है तो आप उस लेवल पर एवरेज करके चल सकते हो। बेचने की सलाह मैं Tata Power में बिल्कुल भी नहीं दूंगा, बल्कि मैं यही कहूंगा कि हर नीचे के लेवल पर, पर आप यहाँ पर एवरेजिंग करके चल सकते हैं। एक सौ चौबीस रुपये का शेयर मुझे महंगा नहीं लग रहा है, लेकिन फ्रेश बाइंग के लिए मैं प्रीफर करूंगा कि एक सौ बीस रुपये के नीचे अगर ये मुझे मिलता है तो मैं वहाँ पर ख़रीदारी की शुरुआत करना चाहूँगा और उसके बाद मैं हर तीन महीने में इसको इवेल्युएट करूंगा, क्या है, क्या हालत है, फ्यूचर कैसा है। और मुझे अभी भी इसका जो फ्यूचर है वो, वो शानदार दिखाई दे रहा है। बने रह सकते हैं यहाँ पर, डरने की कोई उतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है और नीचे के लेवल पर आप यहाँ पर ऐड करके भी चल सकते हैं। वीडियो को यहीं पर एंड करूँगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और Tata Power के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.